Hello students, very warm welcome to all of you on my YouTube channel engineers stop. और जैसा कि हम लोग interviewquestions पे डिस्कशन कर रहे हैं इधर बीच, तो interviewquestions की बात करें और उसमें sortingalgorithm और उनकी कॉम्प्लेक्सिटीज़ की बात ना करें तो वो इनकम्प्लीट ही है। तो आपको कॉम्प्लेक्सिटीज़ को भी ज़रूर ध्यान रखना है। तो मैंने यहाँ पे समरी क्रिएट की है ताकि आप फटाफट अगर आपको कभी रिकॉल करना हो तो जैसे मैंने ग्राफ से रिलेटेड कॉम्प्लेक्सिटीज़ को आपके सामने रखा था, वैसे ही मैं आज sortingrelatedcomplexities को यहाँ पे डिस्कस करने वाली हूँ। फाइन। तो क्वेश्चंस क्या-क्या बन सकते हैं उनके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले और सबसे इंपॉर्टेंट आपको पूछा जाता है कि which sortingalgorithm is best. तो sortingalgorithm आप आ, किस तरह से बताएंगे कि कोई भी एल्गोरिथम बेस्ट है, तो उसके लिए आपको ये पता होना चाहिए कि उसकी कॉम्प्लेक्सिटी मतलब टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या है और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी क्या है। तो क्योंकि स्पेस हमारे लिए अब ज़्यादा मैटर नहीं करता, तो बेसिकली हम लोग बात करते हैं in terms of time complexity. ठीक है, तो कोई भी ऐसा एल्गोरिथम जिसकी जो कॉम्प्लेक्सिटी है वो बेस्ट होगी, है ना, उसी को आप बेस्ट एल्गोरिथम कहेंगे। जैसे हमारे पास quick sort, merge sort, bubble sort, insertion selection, ये सारे sortingalgorithms हैं, है ना। लेकिन आ, हम इसमें से बेस्ट किसको कहेंगे, जिसकी आपकी बेस्ट, एवरेज, वर्स्ट, इन तीनों केसेस में जिसकी कॉम्प्लेक्सिटी मिनिमम होगी वही आपका बेस्ट एल्गोरिथम कहा जाएगा। या फिर आपसे ऐसा पूछा जाए वर्स्ट टाइम कॉम्प्लेक्सिटी किसकी अच्छी है, एवरेज टाइम कॉम्प्लेक्सिटी किसकी अच्छी है, या बेस्ट टाइम कॉम्प्लेक्सिटी किसकी अच्छी है, तो आप इस तरह से भी आंसर कर सकते हैं। और अगर आपसे जनरली पूछा जाए कौन सी बेस्ट एल्गोरिथम है, तो आप इन तीनों को ध्यान में रखेंगे। तो चलिए हम लोग फटाफट स्टार्ट करते हैं। तो क्विक सॉर्ट की best case time complexity order of n log n, average case में भी एन लॉग एन है, but in worst case order of n square. तो आपको ये पता करना है कि एन स्क्वायर क्यों हो रहा है, या आपका जो क्विक सॉर्ट है उसके लिए वर्स्ट कॉम्प्लेक्सिटी कब मिलती है। आपसे ये क्वेश्चन प्रोबेबल क्वेश्चन है कि वर्स्ट केस कॉम्प्लेक्सिटी आपको क्विक सॉर्ट में कब मिलेगी, मतलब ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर कब मिलेगा, when you are using the array data structure. हम सारे ही इसमें मतलब एल्गोरिथम्स में एरे डेटा स्ट्रक्चर्स को यूज़ कर रहे हैं। ठीक है, ओके। मर्ज सॉर्ट पे आते हैं। तो मर्ज सॉर्ट आसान सा है, इसकी बेस्ट, एवरेज, वर्स्ट तीनों ही केसेस में एन लॉग एन आपको टाइम कॉम्प्लेक्सिटी मिल रही है। तो सवाल ये बनता है क्यों, ऐसा क्यों, ठीक है, तो आपके पास इसका जवाब होना चाहिए। और कई बार जो सबसे ज़्यादा मैंने सुना है तो वो इंसर्शन सॉर्ट के बारे में पूछा जाता है कि भाई जो आपका इंसर्शन सॉर्ट है इसका जो वर्स्ट कॉम्प्लेक्सिटी है ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर है और बेस्ट केस है n, order of n, average case है ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर। ठीक है, तो वो कौन सा केस है जिसमें आपका इंसर्शन सॉर्ट बेस्ट परफॉर्म करता है, वो केसेस बताइए। ठीक है, तो आप बताएंगे when elements are already in sorted order, तो आपका जो इंसर्शन सॉर्ट है वो अच्छे मतलब बेस्ट परफॉर्मेंस प्रोवाइड करेगा। तो मतलब ये होता है कि आपको ये पता होना चाहिए कि कब कोई एल्गोरिथम किस केस में बेस्ट परफॉर्म करेगा, किस में वर्स्ट परफॉर्म करेगा, राइट।
ओके, या अभी कभी ऐसे पूछा जा सकता है कि कौन सी एल्गोरिथम बेस्ट केस में आ, सबसे अच्छा आपको कॉम्प्लेक्सिटी दे रहा है। तो आप देख लीजिए सबसे कम कॉम्प्लेक्सिटी बेस्ट केस में या तो आपको बबल सॉर्ट की मिल रही है, इंसर्शन सॉर्ट की मिल रही है। तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि क्यों ऐसा है, ठीक है, क्यों बबल सॉर्ट में आपको बेस्ट कॉम्प्लेक्सिटी मिल रही है या क्यों इंसर्शन सॉर्ट में बेस्ट केस में आपको ये कॉम्प्लेक्सिटी मिल रही है, उसके केसेस आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए एक स्टेप आगे बढ़ गए थे हम लोग, बबल सॉर्ट पे आ जाते हैं। तो बबल सॉर्ट की भी कॉम्प्लेक्सिटी आपके इंसर्शन सॉर्ट से मिलती जुलती है, order of n best case में, n square n square worst case में। तो मैं मेरा बनाने का ये पर्पज़ है कि ताकि आप इन चीज़ों को आ, मतलब इग्नोर ना करें कि भाई कॉम्प्लेक्सिटी तो बहुत कॉमन चीज़ है, नहीं, कभी कभी पूछा जा सकता है। दूसरा चीज़, इससे रिलेटेड क्या क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं मैं बता सकूँ, और कभी आपको क्विक रिविजन की रिक्वायरमेंट हो तो आप फटाफट आप ये लेक्चर देख के रिवाइज कर सकें। Okay, so last one is selection sort. Selection sort तीनों ही केसेस में आपको order of n square complexity provide करता है। So that's all about the comparison of sorting algorithms. हाँ, आप एक चीज़ और ऐड कर सकते हैं, मान लीजिए आपको दिमाग में आया हीप सॉर्ट का क्या कॉम्प्लेक्सिटी है, तो मर्ज सॉर्ट और या हीप सॉर्ट यहाँ पे आप लिख लीजिएगा, मर्ज सॉर्ट के बगल में हीप सॉर्ट भी आपका तीनों ही केसेस में order of n log n complexity देता है, ठीक है। मर्ज सॉर्ट भी n log n best average worst case में प्रोवाइड करेगा और हीप सॉर्ट भी एन लॉग एन तीनों ही केसेस में प्रोवाइड करेगा। So that's all about the comparison of sorting algorithm. I hope आपको अच्छा लगा होगा वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक करिएगा, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। Bye bye.